श्री गनेशाय नमहा ये राशी फल चंदर राशी पर आधारित है चंदरमा मन के कारक है हमारे मन पर जो भी उतार चड़ाव आते है वो चंदरमा की स्तिती ले कर आती है और इस वज़े से चंदरमा की पोजिशन हमारे रोज के जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है और इसके according हमारा दिन अच्छाया बुरा जाता है तो आईए जानते है इस दिन चंद्रमा आपके लिए किस तरह के प्रिणाम ला रहे है चंद्रमा आपकी कुंडली के पांचवे स्थान में रहेंगे जी हाँ पांचवे भाव में चंद्रमा के होने से ये आपके लिए सबसे बहतरीन समय होगा चंद्रमा के पांचवे भाव में होने से आप काफी अच्छा प्रदर्शन कर पाओगे इस समय में आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी, खर्चे कम होंगे और इंकम ज्यादा होगी, मन पसंद रहेगा, कोई टेंशन नहीं होगा, सुबै से ही आप जोश में रहोगे, उत्साह में रहोगे, इस समय में आपके रुके हुए सारे पेंडिंग काम पूरे हो जैसे है, वो आपको वापस मिल सकते है, अटके हुए काम पूरे करने के लिए समय काफी अच्छा है, दामपत्य जीवन में मधूरता रहेगी, घर में खुशनुमा माहोल रहेगा, इस दिन फैमिली के साथ समय व्यतित करना काफी अच्छा रहेगा, आप भी खुश होगे और आपके फैमिली वाले भी काफी खुश रहेंगे, किसी तरह का टेंचन या प्रेशर इस दिन आप पर नहीं रहेगा, अच्छे समय का अच्छा फाइदा जरूर उठाए, लव लाइप में अपने पार्टनर को खुश करने के लिए समय अच्छा है, पार्टनर के साथ आ अच्छे समय का पूरा लाब उठाए, ये समय आपके पढ़ाई के लिए भी इंपॉर्टनर के लिए अच्छा भी है, तो पूरा लाब जरूर उठाए, जम के पढ़ाई करे अच्छे रिजर्स जरूर आएंगे, आज आपको स्वास्ते भी परिशान नहीं करेगा, पूरा शुब रहेगा इस समय अच्छानक से धन की प्राप्ती भी होने की योग बन रहे हैं यानि जो लोग शेयर्स में इन्वेज करते है उन्हें मुनाफ़ा हो सकता है इस समय में गुपत धन आपको काफी लाबदाय करेगी वहां से आपको धन कमाने का भी मोका मिल सकता है निवेश करने के लिए और कोई महतोपुर्ण निरने के लिए भी समय अनुकुल है इस दिन आपका स्वास्त अच्छा रहेगा देली अक्टिविटी चुरू रखे योगा करे प्रानयाम करे सु चंद्र राशी पर आधरित है लेकिन कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशीपल परिणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशीपल को एक मार्गदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पा दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कही से भी बाहर से आते हैं, कही भी जूते चपल फेक देते हैं, कही पर भी उतार देते हैं, कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डायरेक्ली उतार देते हैं, दोस्तो ध्यान रखे, जूते चपल हमेशा साप सुत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे, उनके लिए एक स्थान बनाए, उस स्थान पर रखे, अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है, तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उने रखे, साप सुत्रा रखे, जूते चपलों को उनकी ज ध्यान जरूर रखें। पूरी तरे से साप सुत्रा रखें, क्लीन रखें गर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ, सीडियों के नीचे कूडा, कच्छरा, कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती, मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है, तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे, हमारे घर की सीडिया होती है, उनकी नीची की जगा, हमेशा साप सुत्री रखे, क्लीन रखे. साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है, जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी, तो आप इन सामानों को अ दूब नहीं माना गया है, इससे धनकी देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है, इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है, और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है, व्यक्ति के मन में चीड़ा हट होती है और चोटी-चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूडा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में ब और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मकुर्जया का नाश होना शुरू हो जाता है। दोस्तो मुख्य द्वार भी हमेशा साब सुत्रा रखे मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्य द्वार को साब सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में हैं बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्तिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उने भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आजाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटना है घटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर के हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते है तरक्की ला सकते है, धन ला सकते है लक्षमी जी का प्रवेश अमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद